हेलो दोस्तों, इस सेशन में हम लोग शुरू करेंगे एक नया चैप्टर inequality के नाम से, असमानता। एग्जाम्स में, स्पेशली bank exams में इस चैप्टर से पांच क्वेश्चंस बरसों से पूछे जाते रहे। इसमें पैटर्न क्या होता है, थीम क्या होती है, एग्जामिनर आपको कुछ स्टेटमेंट्स देगा यानी कि कथन, और नीचे कुछ कंक्लूजन भी देगा यानी कि निष्कर्ष। आपका काम क्या है? आपका काम है कथनों को, स्टेटमेंट्स को ट्रू मानते हुए और कंक्लूजन्स का पता लगाना कि वो कंक्लूजन ट्रू है या फॉल्स है, या उनमें आइदर होगा, या किस तरह से आंसर्स आपको ऑप्शंस में से पिक करने हैं। देखिए, मैं आपको कहूं, इसमें जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो अधिकतम से अधिकतम तीन तरह की बातें होती हैं। हम शॉर्ट में देखते हैं कि हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली चीज मैं आपको करवाऊंगा तीन बेस रूल्स, तीन बेसिक रूल्स, बेस रूल्स कुछ भी कह लीजिए आप। मेरा यह दावा है, आई चैलेंज, कि दुनिया का ऐसा कोई प्रश्न बन ही नहीं सकता, असंभव है जो इन तीन नियमों को काट कर चला जाए। हर प्रश्न में कोई ना कोई इन तीन में से एक रूल तो लगेगा ही लगेगा। तो सबसे पहली जरूरत क्या होगी, हम इन तीन रूल्स को बहुत ही अच्छे से इसकी जड़ तक जाएं। आप जब ये चैप्टर पूरा हो जाए तो टाइमर लगा लीजिएगा, पांच प्रश्न किसी भी एग्जाम में आए हुए उठा लीजिए, आप उनको एक मिनट के समय में पांचों प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। ऐसा प्रैक्टिस करने के बाद बिल्कुल संभव है। दूसरा काम हम क्या करेंगे, इन तीन रूल्स के बाद में हम इन तीन रूल्स का थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे, इसको अप्लाई करके देखेंगे। और एक पार्ट होता है आइदर सिचुएशंस, कि आइदर दो में से एक, वो कैसे कैसे होता है वो मैं आपको सिखाऊंगा। और तीसरा काम होगा कि जितनी भी टाइप्स के क्वेश्चंस आज तक एग्जाम में आए हैं या आ सकते हैं, जैसे पहला टाइप होता है हमारे पास, कुछ सिंबल्स दिए, at the rate of hash, dollar, इनके कुछ मीनिंग दिए, तो इन कोड को आपने कन्वर्ट किया और आंसर निकाला। आजकल जो पैटर्न है उसमें क्या है, सीधी बनी बनाई चेन आती है स्टेटमेंट्स में, उनको कनेक्ट करना है और तुरंत आंसर निकालना है। और तीसरा टाइप क्या है, कुछ मिसलिनियस है जो बहुत एडवांस लेवल पर आपसे पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले जरूरी है हम इन तीन बेस रूल्स को सीखते हैं कि ये तीन रूल्स क्या-क्या हैं। आप ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल अटेंशन दीजिए आने वाले पंद्रह से बीस मिनट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे इस चैप्टर के लिए। सबसे पहले मैं बात करूं रूल वन। देखिए, मैंने आपको जैसा कहा कि इस चैप्टर की थीम क्या बताई मैंने आपको, मैंने कहा कि एग्जामिनर क्या देगा, कुछ स्टेटमेंट्स देगा, कथन, और आपको क्या चेक करना है? कंक्लूजन। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्टेटमेंट और कंक्लूजन के बीच का काम होगा प्रेजेंटेशन। वो प्रेजेंटेशन जैसे Syllogism में हम प्रेजेंटेशन करते हैं वेन डायग्राम से, हम यहां प्रेजेंटेशन कैसे करेंगे? चेन बनाकर। आप सुनिएगा चेन में क्या कहना चाहता हूं, तो उसमें क्या होगा कि जो भी आपके स्टेटमेंट्स हैं जैसे भी हैं उनको आप चेन में कन्वर्ट करेंगे और उस चेन में देखकर आप क्या देंगे? कंक्लूजन। अभी तो आपको सीखना है इसलिए मैं आपको चेन बना रहा हूं सिखाने के लिए। बाद में ये चेन इतनी आसान बन जाती है कि आप इसको दिमाग में ही बना सकते हैं, आपको कुछ लिखने की जरूरत पड़ती नहीं। तो जो दुनिया में जितने भी चेन बनती हैं वो तीन तरह की बनती हैं। तीन तरह की चेन मतलब जितने भी स्टेटमेंट्स हैं उनको हम कैसे कैसे दिखा सकते हैं। अगर आप वो तीनों समझ लें तो उससे बाहर कुछ नहीं होगा। पहला रूल नंबर वन, आप ध्यान दीजिएगा। रूल नंबर वन के लिए अगर मैं आपको यहां सिखाना चाहूं तो मैं एक चेन बनाता हूं, आप जरा देखो। अगर सिंबल्स की बात करें तो किसी भी चीज को दिखाने के पांच तरीके हैं। जैसे मैं कहूं ये वाला ग्रेटर का साइन है, ये वाला लेस का साइन है, ये इक्वल का साइन है, ये तीन कौन से साइन है? सर्टेनिटी को दिखाने वाले। ए बड़ा है बी से, ए छोटा है बी से। चैप्टर का नाम है inequality, समानता असमानता यानी इक्वालिटी inequality. तो आपको ये सारी चीजें कुछ सिंबल्स के माध्यम से दिखाई जाएंगी। अब होगा क्या मैं आपको बताऊं, एक स्टेटमेंट होगा ए और बी के बीच, दूसरा होगा बी और सी के बीच, तीसरा होगा सी और डी के बीच, और आगे डी और ई, ई और एफ, और आगे तक स्टेटमेंट्स हो सकते हैं। कंक्लूजन पूछेगा ए और एफ के बीच, जबकि ए और एफ के बीच कोई स्टेटमेंट उपलब्ध ही नहीं है, लेकिन आपको एकदम से एक सेकंड के अंदर एक नजर भर में देखते ही पता लगाना है कि उसके बीच में क्या कंक्लूजन निकलेगा। और मैं कहूंगा आपका काम कंक्लूजन निकालना भी नहीं है, आपका काम तो कंक्लूजन जो दिया गया है उसे चेक करना है कि वो कंक्लूजन ट्रू है या फॉल्स। ये कहता है ग्रेटर बड़ा है, ये छोटा है, ये बराबर है। और अगर ऐसा मिल जाए कि ग्रेटर के साथ एक नीचे लाइन हो तो इसका मतलब है ए बी से बड़ा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। और अगर कुछ ऐसा मिल जाए तो इसका मतलब है ए बी से छोटा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। दुनिया में देखिए, अगर कोई भी दो स्टूडेंट्स जिनकी डेट ऑफ बर्थ आपको मालूम नहीं है, अगर डेट ऑफ बर्थ मालूम है तो आप क्या कह सकते हो उसे, आप मान लो हरि और मोहन की बात है और दोनों की डेट ऑफ बर्थ ईयर सब पता है आपको, तो आपको पक्का पता है या तो हरि मोहन से बड़ा है या हरि मोहन से छोटा है या हरि मोहन के बराबर है। और कुछ नहीं पता तो क्या होगा, आपको लगता है देखने में कि भाई या तो हरि मोहन से बड़ा है या बराबर है, लेकिन छोटा तो नहीं लगता, या आपको लगता है हरि मोहन से छोटा है या फिर बराबर है लेकिन बड़ा तो नहीं लगता। ऐसे हम बात करें तो कुछ कथन दिए जाएंगे, वो देने के तरीके होते हैं कुछ सिंबल्स।
एक बार जरा देखिएगा, मान लीजिए, एक बार मानना ही पड़ेगा क्योंकि रूल्स सीखना पहले जरूरी है प्रश्नों में जाने से पहले। मैंने Syllogism में पहले कम से कम एक घंटे की क्लास ली, दो क्लासेस, और कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे से सिखाया, तो बच्चों को तुरंत क्वेश्चंस होने लगे। मैं सीधा क्वेश्चन से शुरू करता तो मजा नहीं आता। यहां पर भी हम लोग बात करेंगे, बल्कि यहां नहीं, हर चैप्टर में पहले कॉन्सेप्ट सीखें फिर क्वेश्चंस में आए, ताकि वो तुरंत हो। देखो, मान लीजिए ए और बी के बीच में ये इंफॉर्मेशन गिवन है। क्या गिवन है भाई? ए बी से बड़ा या बराबर है, ये गिवन है। अच्छा, कुछ और भी तो हो सकता है ना? हाँ हो सकता है ना, तभी तो मैंने कहा कि जो कुछ हो सकता है वो मेरे तीन नियमों में आ जाएगा। जब मैं तीन नियम आपको सिखा दूं तो फिर आप मुझे बताइएगा कि और क्या हो सकता है, इसके अतिरिक्त कुछ नहीं हो सकता। बट पहले पहला नियम तो सीखें, फिर दूसरे तीसरे की बात करेंगे। एक अगला स्टेटमेंट है बी और सी के बीच में। अच्छा, ये तो बी और सी के बीच में ऐसा ही हो गया जैसे पहले भी था। हाँ ऐसा ही है। अगला स्टेटमेंट है सी और डी के बीच में, ये भी ऐसा ही है, बड़ा और बराबर। और एक और ले लेता हूं मैं डी और ई के बीच में। देखो, जो भी हमें कथन मिलेंगे, ये पहला स्टेटमेंट मिला ए बी से बड़ा या बराबर है, अगला स्टेटमेंट मिला बी सी से बड़ा या बराबर है, फिर अगला स्टेटमेंट मिला सी डी से बड़ा या बराबर है, और आखिरी मिला डी ई से बड़ा या बराबर है। तो मैं यहां बात करूं तो इन सबको जोड़ दिया गया। आजकल कैसे क्वेश्चंस मिलने लगे, ये बनी बनाई चेन भी मिल जाती है, दो चेन भी जोड़ लेते हैं। देखेंगे हम धीरे धीरे क्या वैरायटीज हो सकती हैं। अब इनको देख करके वो कहता है साहब कंक्लूजन बताओ। अब कंक्लूजन यहां कितने वेरिएबल्स हैं? पांच। तो इन पांच में से कोई भी दो वेरिएबल उठाएगा वो और उनके बीच में कंक्लूजन निकालेगा। मैं आपको एक रिक्वेस्ट कर सकता हूं हक से, आपको जितना भी ज्ञान है इस चैप्टर का, जितना भी आपको पता है, प्लीज, क्योंकि कोई भी काम को करने के दो तरीके हो सकते हैं, कॉन्ट्रडिक्शन आएगा, आपको जो आता है उसको एक बार आप साइड में रख दीजिए और ये तीन रूल्स को सीख लीजिए, कुछ प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद आप मुझे बताइएगा। मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि ये तरीका सबसे कम टाइम लेता है और कंफ्यूजन बिल्कुल क्रिएट नहीं करता। देखो, अगर मान लीजिए मैं इसको डिटेल में सीखना चाहूं, आपको सिखाना चाहूं, तो क्या होगा? देखो, अभी एक बार हम कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज पुट करते हैं। क्या एग्जाम में पुट करनी पड़ेंगी? मैं आपको स्टैम्प पेपर पर लिख कर दे सकता हूं, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं हो सकता जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यूज पुट करनी पड़ जाए, कभी नहीं। लेकिन लेकिन हमें सीखने के लिए तो एक बार डालनी चाहिए ना, ताकि बारीकियां हमें पता हो। देखो, मैं कई बार क्लासेस में बोलता हूं, एक डॉक्टर दस तरह की इन्वेस्टिगेशन करवाता है, आधे घंटे बातचीत करता है, तो भी उसे मरीज के जो उसको परेशानी है उसका ढंग से पता नहीं लग पाता। एक डॉक्टर कोई टेस्ट नहीं करवाता, मरीज से दो मिनट बात करता है, उसको सब पता लग जाता है। ये किस चीज का फर्क है? ये डिग्री का फर्क नहीं, डिग्री तो दोनों के पास है, बल्कि जो आधा घंटा ले रहा है वो गोल्ड मेडलिस्ट हो सकता है। ये अनुभव का फर्क है, ये प्रैक्टिस का फर्क है, ये बारीकी में जाने का फर्क है। मैं आपको अपने 20 साल का अनुभव बता रहा हूं, आप जितना बारीकी में जाओगे यहां पर सीखने में, तो एग्जाम में और आपके यहीं पर प्रैक्टिस में उतना ही कम टाइम लगेगा। इसलिए इस टाइम को मत बचाओ।
मान लो ई की वैल्यू दस है, सपोज एग्जामिनर ने मुझे A B C D E की कुछ भी वैल्यू नहीं दी। थीम क्या है मैं बार बार बताऊंगा अलग अलग तरीके से, क्योंकि जो अलग अलग टाइम पर बताऊंगा तो आपको थीम समझ में आएगी। थीम यह है कि एग्जामिनर बोलता है कि मैं तुमसे कुछ बातें बोल रहा हूं, जैसे उसने कहा ए बी से बड़ा है, अब ए बी से कितना बड़ा है वो तो पता ही नहीं, हो सकता है बी दस साल का हो और ए ग्यारह साल का हो, हो सकता है बी दस साल का हो ए सौ साल का हो, क्या पता, बड़े का तो बहुत मीनिंग होता है। फिर बी और सी में बोलता है कि सी बी से बड़ा है तो वो कितना बड़ा है पता नहीं, फिर डी सी से छोटा है वो पता नहीं, फिर डी और ई बराबर है, और फिर ई जो है वो एफ से बड़ा या बराबर है। अभी एक कहानी इतनी सारी हो गई जिसमें हर कहानी के बहुत सारे मीनिंग निकलते हैं और कंक्लूजन पूछ रहा है ए और एफ के बीच में, और आपको एक सेकंड में पता लगाना है। तो इसके लिए जरूरी तो होगा ना कि ये जो कहानियां होती हैं वो कितनी कितनी हो सकती हैं, वो दुनिया में अधिकतम तीन हो सकती हैं। चौथी कहानी, चौथा टाइप, चौथा रूल, चौथी चेन ना आज तक बनी ना बनेगी। वो तीनों को देखते हैं। पहला, अगर ई दस है, पहले एक बार बातचीत करेंगे केवल ई और डी की, क्योंकि सी ने बात ई से थोड़ी की है, सी ने बात तो डी से की है। अच्छा चलो डी और ई क्या बोलते हैं? डी बोलता है ई सुन, मैं या तो तेरे बराबर हूं, बराबर ये देखो लाइन, या मैं तेरे से बड़ा हूं। अच्छा अगर मैं बात करूं ये वैल्यू तो मैं दे रहा हूं आपको सिखाने के लिए, अगर बराबर है तो ये दस हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, और ज्यादा है तो ग्यारह हो सकता है, क्या ये पंद्रह हो सकता है? हाँ, यही तो बोला। अगर मान लीजिए मेरे दोस्त के पास में पांच हजार रुपए हैं और मैं कहूं देख सुन, मेरी जेब में या तो तेरे बराबर पैसे हैं या तेरे से ज्यादा है, तो मेरी जेब में क्या पांच हजार होंगे तो बात सही है? हाँ। तो छह हजार होंगे तो, तो भी सही है, और साठ हजार हुए तो, तो भी सही है, और साठ लाख हुए तो, तो भी सही है, अरे साठ करोड़ होंगे तो भी सही है। ज्यादा तो ज्यादा है ना, पूरा ब्रह्मांड ले लूं तो भी सही है, क्योंकि ज्यादा की कोई लिमिट थोड़ी है। लेकिन मैं यहां पर ग्यारह रख लेता हूं, ये ग्यारह, बारह, पंद्रह, सौ, दो सौ, हजार, पांच करोड़ कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ज्यादा की लिमिट नहीं। आगे चलते हैं। सी, सी बोलता है डी मैं तेरे से बात करूंगा, ई तू चुप रहे, क्योंकि ई से थोड़ी बात की है, अब डी से बात की है। ध्यान से, क्या सी और डी के बीच में वही बात हो रही है जो डी और ई के बीच थी? हाँ बिल्कुल। अगर मैं दो को उठाऊं तो डी बोलता है ई मैं या तो तेरे बराबर हूं या तेरे से बड़ा हूं, तो सी बोलता है हाँ डी मैं तेरे से बराबर हूं या बड़ा हूं, लेकिन सावधान, ई मैंने कितना माना था दस, लेकिन डी कितना है दस या दस या ग्यारह। ये झूठ है, सच सुनो, डी कितना है दस या दस से ज्यादा, क्योंकि ग्यारह तो डमी है, मुझे क्या पता ग्यारह, ये पंद्रह भी तो हो सकता है, ये सौ भी तो हो सकता है, ये पांच सौ भी तो हो सकता है, ये पांच करोड़ भी तो हो सकता है। तो डी की सही वैल्यू क्या है दस या दस से ज्यादा। अब मैं सी की बात करूं, सी डी से बात करता है। अब डी से क्या बात करता है? या तो मैं तेरे बराबर या बड़ा। अब बराबर सिर्फ 10 को उठाऊं तो ये 10 हो सकता है। अगर ये 10 है, बाकी ज्यादा को छोड़ो एक बार, अगर 10 है तो 10 भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है। और अगर ये डी पहले से ज्यादा है, अगर डी पहले से ज्यादा है तो जितना है सी उतना हो सकता है या उससे भी ज्यादा हो सकता है, यानी कि 12, 15, 20, 100, 200, 500 बिल्कुल हो सकता है। क्या ये बी और सी भी यही बात करते हैं? हाँ, बी भी बोलता है सी या तो मैं तेरे बराबर हूं या तेरे से ज्यादा, तू 10 तो मैं 10 या ज्यादा, तू 11 तो मैं 11 या 11 ज्यादा, तू 12 तो मैं 12 या 12 ज्यादा, 15, 20, 100, समझ रहे हो कितना भी हो सकता है। ए भी आखिर में ये बोलता है कि बी या तो मैं तेरे बराबर हूं या तेरे से ज्यादा हूं, तो या तो ये 10 होगा या 10 से ज्यादा, 11 तो 11 या 11 से ज्यादा, 12 तो 12 या 12 से ज्यादा, 15 तो 15 या 15 से ज्यादा, 20, 200, 2 करोड़, 100 करोड़, कितना भी। ये पहला rule, rule number one, rule number one आप जरा देखिए, इस रूल नंबर 1 की अगर मैं बातचीत करूं तो मैं यहां पर कहूंगा कि इसमें जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो क्या-क्या निकल कर आती हैं। जरा देखिए इस रूल की क्या आ, मैं बात करूं कि कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। सबसे पहली चीज ये बनती है इस रूल नंबर 1 के अंदर मैं निकाल के दूं तो जो चेन है, चेन, इस चेन की एक सिंगल डायरेक्शन है, बताइए है या नहीं? ये जो चेन बनी है इसकी सिंगल डायरेक्शन है। सिंगल डायरेक्शन कैसे होती है? ऐसे होती है। देखो डायरेक्शन को कौन दिखाता है? डायरेक्शन को दिखाता है या तो ग्रेटर या लेस, इक्वल नहीं दिखाता। ए बराबर बी बराबर सी बराबर डी से कोई डायरेक्शन नहीं पता चलती। ए बी सी डी ई इधर ग्रेटर है, मुंह लेफ्ट की तरफ है तो सारे राइट से लेफ्ट की तरफ बढ़ रहे हैं, मुंह इस तरफ है तो सारे लेफ्ट से राइट की तरफ बढ़ रहे हैं। तो डायरेक्शन दिशा सिंगल है। आप जरा ध्यान दीजिएगा, सिंगल डायरेक्शन है, ये भी बड़ा, ये भी बड़ा, ये भी बड़ा, ये भी बड़ा। ये तो पहली बात हो गई। दूसरी और अंतिम बात, सभी जगह, सभी जगह जो चेन में है इक्वल, इक्वल का क्या है बताइए? साइन है। आप जरा देखिएगा, ये ग्रेटर है, साथ में ये लाइन लगी, इसका मतलब क्या होता है? इक्वल। आप जरा देखिए इस रूल नंबर 1 में दो ही बातें नजर आएंगी आपको, फिर मैं इसका रिजल्ट भी बताता हूं। क्या दो बातें बताई मैंने? पहली, चेन का डायरेक्शन सिंगल होगा। सावधान, ये चेन इधर नहीं उधर भी हो सकती थी कि ये ई यो बड़ा होता, लेकिन फिर बड़ा होता तो सारे उधर होने चाहिए थे। अगर एक इधर और एक उधर हो गया तो, तो रूल बदल जाएगा हमारा। फिर आगे दो रूल भी तो सीखने वाले हम, रूल नंबर 2 और 3, तब उसकी बात करेंगे। 10 मिनट वेट कीजिए, आज ही मैं तीनों रूल्स की बात करूंगा 10-12 मिनट के अंदर अंदर। देखो तो पहली बात डायरेक्शन सेम, दूसरी दोनों जगह बराबर का साइन हो। इसका रिजल्ट क्या निकलेगा?
ध्यान से सारे काम छोड़ दीजिए और मेरी लाइन सुनिए। रिजल्ट, इसका रिजल्ट होगा, इस चेन में कोई भी वेरिएबल उठा दीजिए लेफ्ट साइड का, कौन से साइड का? लेफ्ट साइड का। तो लेफ्ट साइड के किसी भी वेरिएबल का मान उस वेरिएबल के राइट साइड में जितने भी वेरिएबल्स बच गए उनके सबके मान से या तो ज्यादा होगा या फिर क्या होगा, बराबर होगा, लेकिन कम नहीं होगा। The value of each variable in the left side would always be equal or greater, either greater or equal to all the variables on its right side. जैसे वेरिएबल ए उठाओ, उठा लेते, इस ए के दाईं तरफ कितने बच गए? चार, ये रहे चारों। इस ए का इन चारों से क्या रिश्ता है भाई? या तो ये चारों के बराबर है, देखो आप दस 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 दस, या ये चारों से क्या बताओ बड़ा है, लेकिन छोटा कभी नहीं हो सकता। अच्छा चलो एक सी को उठाता हूं, तो मैंने कहा कोई भी वेरिएबल उसके दाईं तरफ, उसके दाईं तरफ कितने वेरिएबल्स हैं? दो, डी और ई। इन दोनों से क्या है, या तो बराबर है या फिर क्या बताइए बड़ा है। कोई भी वेरिएबल उठा लीजिएगा, क्योंकि लिखने में टाइम ना लगे तो मैंने आपकी मदद के लिए देखिए सामने आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, लेफ्ट साइड में प्रत्येक वेरिएबल का मान उस वेरिएबल के राइट साइड में उपस्थित सभी वेरिएबल्स के मान से या तो ज्यादा होगा अथवा बराबर होगा, लेकिन कम कभी भी नहीं होगा। The value of each variable on the left side would always be either greater or equal to all the variables on its right side. शायद आप समझ पा रहे हैं, ये मेरा पहला रूल है। अगर मैं यहां पर आपसे कहूं, थोड़ा देखिए इस पहले रूल के लिए, अगर मैं ऐसे बोलता, सपोज ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है, ये T है, ये Q है, सपोज सॉरी इस T को Q को अपन X कर देते हैं क्योंकि सेम तो हो नहीं सकता ना। ये X है, ये Z है और एक और मैं लेता हूं जैसे A सपोज। अब आप देखिए क्या ये चेन की डायरेक्शन सेम है? हाँ, चेन की डायरेक्शन सेम है। वो जो मैंने बनाई वो ऐसे बन रही थी यों, आपने जो बनाई वो ऐसे बना दी। बिल्कुल मैंने कहा था इस चेन की दो ही तो बातें हैं। कौन कौन सी दो बात? पहली डायरेक्शन सेम हो, दूसरी हर जगह पर बराबर का साइन होना चाहिए। बिल्कुल है, बराबर का साइन हट जाएगा तो, तो मेरे रूल नंबर दो आएगा जो मैं आपको अब भी बताता हूं, दो मिनट रुकिए। तो यहां पर रिजल्ट क्या निकलेगा इस चेन का? अब चूंकि पहले वाले का मुंह लेफ्ट की तरफ था तो इधर वाले बड़े होते थे, अब वाली का मुंह कहां है? राइट की तरफ है। तो मैं क्या कहूंगा, राइट का कोई भी वेरिएबल उठा लीजिए, वो जैसे कि z, ये z क्या होगा? ये z अपने इस तरफ के जितने भी वेरिएबल्स हैं उनसे या तो बड़ा होगा या बराबर होगा। अगर ये P 100 है तो Q क्या है? या तो 100 या 100 से ज्यादा। ये R क्या है? या तो Q के बराबर या उससे ज्यादा। S क्या है? या R के बराबर या उससे ज्यादा। यानी अगला वाला पिछले वाले से कम से कम बराबर तो होता ही है, और नहीं तो उससे भी ज्यादा होता है। तो मैं क्या कहूंगा, एक तरफ का कोई भी उठा लो, और जो पीछे उसके बच गए सारे के सारे उनके या तो बराबर होगा या फिर क्या होगा, ज्यादा होगा। चलिए अब हम बात करते हैं रूल नंबर दो के बारे में।
रूल नंबर दो के लिए मैं फिर आपको एक चेन बनाता हूं, ध्यान दीजिएगा। ए बी सी, बात करूं डी ई, देखो ये मैंने एक और चेन बनाई है। क्या ये चेन आपको कुछ कुछ मिलती जुलती नजर नहीं आती रूल नंबर वन से? हां, सिर्फ एक छोटा सा फर्क है इसमें। रूल नंबर वन में और रूल नंबर टू में एक चीज समान है और एक चीज असमान है। समान क्या है? समान यह है कि ये जो साइन है ग्रेटर का वो अभी भी एक ही दिशा में है, वो अभी भी क्या है बताइए, एक ही दिशा में है। असमानता क्या है? वो ये कि किसी एक जगह से बराबर का चिन्ह हटा हुआ है। देखो जरा यहां से हटा हुआ है। तो मैं अगर इसको बात करूं तो मैं ऐसा कहूंगा कि इसमें दो बातें बनती हैं। पहला, चेन का डायरेक्शन सेम हो। दूसरा, कम से कम एक जगह से, एटलीस्ट एक जगह से तो बराबर हटाओ, और जहां से बराबर हटेगा वहां से ये चेन दो हिस्सों में टूट जाएगी, दो भागों में बट जाएगी। एक तरफ का हिस्सा दूसरी तरफ के हिस्से से क्या होगा, बड़ा हो जाएगा गारंटी के साथ। जरा देखते हैं हम लोग, देखो ध्यान से समझना, आपको सिखाने के लिए मैं वापस से इस ई को दस मान लेता हूं। क्या मान लेता हूं? दस। अगर ई को मैं दस मानता हूं तो डी को क्या मानना पड़ेगा? दस या दस से ज्यादा। मैंने पहले भी तो बात कर ली। अब मैं सी की बात करता हूं, अटेंशन दीजिएगा। सी ने बोला ई तू चुप रह, मैं तेरे से बात नहीं करता, मेरा रिलेशन किससे है? डी से, मैं डी से बात करूंगा। तो सी कितना होगा? ध्यान से, अटेंशन की जरूरत है। सी कितना होगा? अरे डी कितना है? दस या दस से ज्यादा, ग्यारह, बारह, बीस, सौ, दो सौ, पांच सौ। लेकिन ये तो मानते हो ना कि डी कम से कम दस तो है, डी कम से कम दस तो है। अब सी कितना होगा? अरे सी, ध्यान से सुना इस लाइन को, अटेंशन देना इस लाइन पे। सी सी कम से कम उतना तो होगा ही होगा, सी कम से कम उतना तो होगा ही होगा जो डी से ज्यादा है। सी कम से कम उतना तो होगा डी से क्या है ज्यादा। ये डी दस है तो ये कितना होना चाहिए? किसी ने कहा ग्यारह। क्यों? क्या ये दस पॉइंट जीरो एक नहीं हो सकता? हो सकता है। क्या दस पॉइंट जीरो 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 एक नहीं हो सकता? हो सकता है। हो सकता है, क्योंकि यही चैप्टर की थीम है कि एग्जामिनर ने जो कहा उसके कई मीनिंग निकल सकते हैं और हमारा कंक्लूजन सिर्फ वो ठीक होगा जो गारंटी से क्या होना चाहिए, ट्रू। तो मैं यहां बात करूंगा, ये पक्की बात है दस है तो दस से ज्यादा, ये तो पक्की बात है। दस से ज्यादा दस पॉइंट जीरो एक भी होता है, दस से ज्यादा ग्यारह भी होता है, दस से ज्यादा सौ भी होता है, दस से ज्यादा दस हजार करोड़ भी होता है। और अगर ये पहले से ज्यादा है तो, अगर ये पहले से ज्यादा है तो ये उससे ज्यादा होगा, बारह भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है, पंद्रह हजार करोड़ भी हो सकता है। आगे बात करते हैं, आप समझ सकते हैं कि बी और सी में तो वैसी ही बात है जैसे हमने पहले भी की थी कि बी या तो सी के बराबर है या बड़ा। अब बराबर है तो ये बराबर हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। पहले ही बारह है तो बारह भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है। ए के साथ क्या होगा, फिर वही बात, बी के बराबर है तो बराबर भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। ग्यारह है तो ग्यारह और बारह हो सकता है, बारह है तो बारह और तेरह हो सकता है, पंद्रह है तो पंद्रह और बीस, पचास, सौ, दो सौ, कुछ भी हो सकता है। ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर, यहां से इस जगह से मैं इस पूरी चेन को दो भागों में तोड़ रहा हूं। देखिए आप जरा, मैं इस जगह से इस पूरी चेन को दो भागों में तोड़ रहा हूं और मैं कंफर्म कह सकता हूं कि जहां से यह बराबर का चिन्ह नहीं है, बराबर का चिन्ह नहीं है, वहां से लेफ्ट साइड के, इसका भी मैंने डिटेल में लिखा हुआ है सारा, वो आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आपको लिखा हुआ मिल जाएगा अभी। इस डिवाइडेड पोर्शन से लेफ्ट साइड के जो भी हैं, कौन कौन है, ए, बी और सी, आई गारंटी ये तीनों का मान निश्चित रूप से जो बच गए, पूरा हिस्सा दो हिस्सों में कर दीजिए, जो उधर बच गए उन दोनों से बड़ा होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि ई के बराबर डी है और डी बड़ा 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 भी हो सकता है, लेकिन जितना भी डी है, दस तो दस, ग्यारह तो ग्यारह, जितना भी है डी, कम से कम सी उतना तो है या उससे ज्यादा। इस बार उतना नहीं, हंड्रेड परसेंट उससे क्या बताइए, थोड़ा तो ज्यादा ही। अगर सी ने डी से बढ़त बना ली है और आगे वाले कम से कम सी के बराबर तो है ही है, तो फिर सारे बड़े होने चाहिए। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो यहां पर ए बी सी, तो दो बातें क्या क्या थी इसमें चेन में। पहली सिंगल डायरेक्शन, सिंगल डायरेक्शन यानी इस चेन की दो बातें क्या होनी चाहिए। पहली तो बात क्या बताइए, एक ही दिशा हो, एक ही क्या हो बताइए, दिशा हो। और दूसरी बात क्या है, कम से कम, कम से कम एक जगह से बराबर का जो साइन है, इक्वल, इक्वल का साइन हटा हो, एटलीस्ट एक प्लेस से तो, कम से कम एक जगह। अच्छा, अगर एक जगह से भी नहीं हटाऊंगा तो, अगर मैं एक जगह से भी नहीं हटाऊंगा तो फिर तो मेरा रूल नंबर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। वन और टू में फर्क क्या हुआ? अच्छा, मैं अगर एक से ज्यादा जगह से हटा दूंगा तो, तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूं अभी, अगर एक से ज्यादा जगह से हटा दूंगा तो कोई बात नहीं, वो चेन दो जगह से टूट जाएगी। सब जगह से हटा दूंगा तो मैं बताता हूं आपको सिर्फ एक मिनट के अंदर। एक बार जरा देखिए, इस रूल को अगर मैं डिस्क्राइब करूं, मैंने क्या लिखा, चेन में जहां से इक्वल हटा है वहां के लेफ्ट साइड के सारे वेरिएबल्स का मान निश्चित रूप से वहां के राइट साइड के सारे वेरिएबल्स के मान से अधिक होगा। और इस चेन में जो मैंने बनाई थी उसमें ए, बी और सी लेफ्ट साइड में चले गए, डी और ई राइट साइड में चले गए। तो इस चेन के हिसाब से मैंने लिखा है कि वेरिएबल्स ए, बी तथा सी का मान निश्चित रूप से डी और ई के मान से अधिक होगा। The value of variables A, B and C would certainly be greater than the value of variables D and E. जरा देखिएगा, एक बार अगर मैं आपको यह कहूं, ध्यान देना, ये P और Q है, ये Q और R है, और ये R और S है, ये S और T है। सपोज यहां मैं अगर कहूं तो क्या कह सकता हूं, अगर थोड़ा और आगे मान लो और बढ़ा दो आप, ऐसा कर लो, इसको X कर लो, तो मैं कहूंगा क्या चेन में दोनों बातें हैं जो दोनों बोली थी? क्या क्या दो बोली थी? पहली दिशा समान हो, दिशा समान है बिल्कुल, पहले इधर मुंह थे सबके, अब के उधर मुंह है। मुंह किससे डिसाइड होते हैं? ग्रेटर और लेस से। इक्वल तो दिशा डिसाइड करता ही नहीं है। पहला नियम पूरा। दूसरा, कम से कम एक जगह से बराबर हटाओ, ये हटावा देखो, ये बराबर हटावा, बराबर नहीं है। क्या करना है वहां से? वहां से इस चेन को दो भागों में तोड़ देना है। तो यहां मैं कहूंगा P, Q और R, इन तीनों से, इन तीनों से ये कौन कौन, S, T और X क्या होंगे? निश्चित रूप से बड़े होंगे। करके देख लीजिए, अगर ये 100 है तो ये तो 100 होगा या 100 से ज्यादा हो सकता है, 110 लिख देता हूं। ये 100 है तो 100 और बड़ा है तो 110, 110 तो 110 वरना 120। ये अगर 100 भी है तो ये कम से कम 100.1 तो होगा, और अगर ये 110 है तो 110 से ज्यादा होगा, 120 तो 120 से ज्यादा होगा, और आगे वाले कम से कम उतने तो हैं जितना ऐसा है। Are you getting my point? इसका मतलब आगे वाले कम से कम एस के बराबर तो हैं। जब एस इनसे बड़ा हो गया तो आगे वाले भी बड़े होंगे, और मैं गारंटी से कह सकता हूं कि जहां पर भी आप तोड़ दीजिएगा आपको ऐसा ही मिलेगा। अच्छा, अगर मैं ऐसा कहूं तो जैसे ये ए है, ये बी, ये सी, ये डी, ये ई, ये एफ, क्या इस चेन में बराबर के चिन्ह कहां कहां से टूट रहे हैं? यहां से टूट रहे हैं। देखो, पहली बात चेन की दिशा सेम है, बिल्कुल है, और बराबर का चिन्ह टूट रहा है यहां से, यहां से, यहां से। तो मैं क्या कहूंगा, ध्यान से मेरी बात को, one part, two part, three part, four part. Part one से टू बड़ा है, टू से थ्री बड़ा है, थ्री से फोर बड़ा है। एक बात बताओ, जब टू से थ्री और फोर बड़ा है तो वन से कौन बड़े हो गए? टू थ्री फोर। टू से कौन बड़ा हो गया? थ्री फोर, और थ्री से बड़ा कौन हुआ? फोर। बिल्कुल, अगर ये एफ सौ है तो ई कितना है? एक सौ एक रख लो। अगर ये एक सौ एक है तो सोचो ये आगे वाले कम से कम एक सौ एक तो होंगे, क्योंकि कोई भी छोटा तो हो ही नहीं रहा, कम से कम बराबर है तो नहीं तो और भी बड़ा है। तो एफ सौ है और ये एक सौ एक और ये सब कम से कम एक सौ के होंगे, तो ये सारे के सारे एफ से तो बड़े होने ही चाहिए। यहां अगर ये एक सौ एक है, ये एक सौ एक भी हो सकता है, एक सौ दो भी हो सकता है। अगर ये एक सौ एक है तो चाहे एक सौ एक से जरा सा ही ज्यादा हो, तो फिर ये डी से बड़ा हो गया, कौन बताइए? सी। और ये अगर एक सौ एक पॉइंट एक है तो कम से कम एक सौ एक पॉइंट दो तो करना पड़ेगा, तो सी से बड़ा कौन हो गया? B. I hope you are getting my point. तो अगर चेन का डायरेक्शन, अगर चेन का डायरेक्शन सेम हो और कम से कम एक जगह से बराबर का चिन्ह हटाओ तो क्या होगा? चेन में जहां से इक्वल का साइन हटा हुआ है वहां के लेफ्ट साइड के, लेफ्ट मैंने इसलिए बोला क्योंकि जो चेन मैंने बनाई यहां पर वो इस तरफ बनाई, तो इसको देख करके मैंने चेन बनाया इसके हिसाब से। अगर मुंह उधर होगा तो लेफ्ट को आप राइट कर दीजिएगा, रटना नहीं समझना है। तो जहां से इक्वल हटाए वहां के लेफ्ट साइड के सारे वेरिएबल्स का मान निश्चित रूप से वहां के राइट साइड के सारे वेरिएबल्स के मान से अधिक होना ही चाहिए। रूल नंबर तीन पर आते हैं। आज का एक लास्ट रूल और देख लेते हैं, ध्यान दीजिएगा। Rule number three, rule number three सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे कंफ्यूजिंग, ध्यान देना इस पर, इसमें जरा सा भी चूका तो फिर दिक्कत हो जाएगी। रूल नंबर थ्री क्या बोलता है, देखिए अगर मैं कहूं ए बी सी कैसा भी बना लो, डी ई कुछ भी कर लो, रूल नंबर थ्री पर ध्यान दीजिएगा मैं क्या कहना चाहता हूं। एक बात, आपको जितने भी स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं, जितनी भी चेन बनती है, उन सबसे कोई लेना देना नहीं है पूरे से। जैसे आप देखते हैं कि कंक्लूजन अगर ए और ई के बारे में पूछा गया है तो ए और ई से मतलब है आपको, ए से पहले क्या हुआ उसकी जरूरत नहीं, ई के बाद क्या हुआ जरूरत नहीं। हाँ, ए और ई को जोड़ने में जो जो काम आएंगे उनकी जरूरत तो है, बट जो काम नहीं आए जोड़ने में उनको हमें देखना तक भी नहीं है। तो जरा देखिएगा ये चेन क्या है, ये रूल नंबर थ्री है। रूल नंबर वन क्या था, डायरेक्शन सेम हो, सब जगह बराबर लगाओ, तो रिजल्ट क्या निकलता है, एक तरफ वाले बाकी सबसे बड़े या बराबर होते हैं। रूल नंबर टू क्या था, रूल नंबर वन कॉपी करो सेम, केवल बराबर का चिन्ह हटा दो बस। तो क्या करना, रिजल्ट क्या बनेगा, जहां से बराबर का चिन्ह हटा वहां से चिन्ह को दो हिस्सों में तोड़ दो। अब एक तरफ वाले दूसरे तरफ वालों से क्या होंगे, बड़े। ये सबसे खतरनाक रूल है, इसमें ही उलझते हैं बच्चे सबसे ज्यादा। ये चेन बताती है, इस रूल का मतलब है जिन भी दो वेरिएबल्स के बीच, आप दो तीन मिनट पूरा मुझे सुनेंगे तभी समझ में आएगा, ऐसे नहीं आ पाएगा। जिन भी दो वेरिएबल्स के बीच पूरी चेन में कहीं भी किसी भी जगह अगर आपको उल्टे चिन्ह नजर आते हैं, अपोजिट सिंबल्स ऐसे बोलते हैं। देखो चेन नंबर वन में ऐसा बनता था या ऐसा बनता था, बराबर का साइन साथ में होता था माना, तो मैंने क्या कहा था, दिशा दिशा सीधी है। फिर मैंने कहा चेन नंबर टू में भी ऐसा ही बना, केवल बराबर हटाया तो दिशा डायरेक्शन फिर एक ही थी। लेकिन अपोजिट का मतलब क्या है, अपोजिट का मतलब है ऐसे है कहीं चलते चलते ऐसा हो गया उल्टे मुंह, या ऐसा है कहीं चलते चलते ऐसा हो गया। तो ये जो है ना, इसे कहते हैं हम अपोजिट सिंबल्स। बारीकियां हैं इसके अंदर, कंफ्यूजन भी है, सीखेंगे तो कभी कोई कंफ्यूजन रहेगा ही नहीं। कोई भी ऐसे दो वेरिएबल्स जिनके बीच में अपोजिट सिंबल्स हो, तो I guarantee उनके बीच में किसी भी तरह का कोई रिजल्ट निकल ही नहीं सकता। अटेंशन दीजिएगा, क्या ये ए और सी ए और सी के बीच में क्या ये उल्टे चिन्ह दिख रहे हैं? नहीं तो ए और सी के बीच में तो सीधे चिन्ह है, बल्कि मैं कहूंगा चेन नंबर दो है। चेन नंबर एक होती अगर यहां बराबर होता तो, चेन नंबर दो इसलिए क्योंकि डायरेक्शन तो सेम है और बराबर हटा हुआ है। चेन नंबर तीन नहीं है क्योंकि चेन नंबर तीन के लिए उल्टे चिन्ह चाहिए। क्या ये ए और डी के बीच में चेन नंबर तीन है? हां बिल्कुल है साहब, ये रहा ए, ये रहा डी, इनके बीच में चेन नंबर तीन है। क्यों तीन है? देखो इसका मुंह इधर, इसका मुंह इधर, इसका मुंह इधर। अच्छा तो आपने कहा ये मुंह तो उधर इधर हुआ, इधर होता तो इधर होता तो नहीं। ए और डी आपको जो दो चिन्ह के बीच में रिलेशन देखना है, जिन दो के बीच देखना है, एक उस कोने में है, दूसरा उस कोने में है, पूरे रास्ते में कहीं पर भी उल्टे चिन्ह हो तो चेन नंबर तीन होगी, यानी कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। इसको और अच्छी लाइन से बताता हूं, बढ़िया लाइन से, बिना कंफ्यूजन के। इसको उल्टा कर दीजिए। क्या मैंने क्या कहा? जिन दो वेरिएबल्स के बीच उल्टे चिन्ह हो वो रूल नंबर तीन है, कोई रिजल्ट नहीं निकलता। क्यों नहीं निकलता मैं बताता हूं अभी आपको। इसको ऐसा कर दीजिए, ये हटा दीजिए कि उल्टे चिन्ह हो। ऐसे मान लीजिए कि जिन दो वेरिएबल्स के बीच पूरी चेन में सीधे चिन्ह ना हो, अगर सीधे चिन्ह नहीं होंगे तो डायरेक्शन सेम नहीं होगी, और पूरे चिन्ह एक जैसे डायरेक्शन के नहीं है तो मान लीजिएगा चेन नंबर तीन है, क्योंकि सीधा नहीं है तो उल्टे अपने आप हो गए, और ऐसे में कोई रिजल्ट नहीं निकल सकता। जैसे ए और डी, जैसे मान लीजिए कि डी दस है, डी कितना है, ये मैंने माना क्यों, समान समझाने के लिए, कुछ भी हो सकता है। और एग्जामिनर वही बोलता है कि जो जो हो सकता है सब मानो, और सबको मानकर अगर ट्रू तो ट्रू और नहीं तो फॉल्स। अगर मान लीजिए डी दस है मान लीजिए, तो सी क्या है साहब? सी उससे छोटा है, छोटा नौ हो सकता है क्या? हाँ। क्या छोटा दो नहीं हो सकता? हाँ। छोटा माइनस दस हजार करोड़ नहीं हो सकता? हो सकता है। सारा कुछ हो सकता है, जो हो सकता है उसमें ट्रू तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स। ये मैंने आपको पहले ही कहा, ये मेरी शर्तिया बात है, गारंटी है, ऐसा कोई क्वेश्चन दुनिया का बना नहीं, बना बन सकता नहीं जिसमें आपको न्यूमेरिकल वैल्यूज पुट करनी पड़ जाए आंसर आने के लिए। ये तो मैं सिर्फ इसलिए पुट करवा रहा हूं ताकि आपको बाद में पुट ना करनी पड़े, ताकि बारीकी आप सीख पाए। अगर अब बी बोलता है डी तू चुप रहे, मैं तो सी से बात कर रहा हूं, कर ले बात। अगर सी नो है, नो, तो बी क्या हो सकता है साहब? बड़ा है, नो से बड़ा दस हो सकता है। क्यों? दस से बड़ा पंद्रह नहीं होता क्या? पंद्रह नहीं, पंद्रह हजार करोड़ भी हो सकता है, और उसका भी पंद्रह हजार गुना हो सकता है, लिमिट नहीं है। और अगर ये दो है तो, तो तीन भी हो सकता है। अगर दो है तो मतलब, अरे भाई अगर ये डी दस है तो सी छोटा था ना, तो छोटा तो नौ भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तो आगे की कहानी नौ से भी बननी चाहिए, दो से बनती है, एक हो तो एक से बननी चाहिए, सबसे बननी चाहिए, सबसे बने और ट्रू हो तब तो ट्रू और नहीं तो फॉल्स। आगे बात करते हैं, ए ने कहा सी और डी तुम चुप रहो, मैं तो बी से बात करूंगा, कर ले बात।
अगर ये डी दस है तो ग्यारह हो सकता है, पंद्रह है तो सोलह हो सकता है, तीन है तो चार हो सकता है। क्यों? तीन से बड़ा दस नहीं हो गया, दस भी हो सकता है। क्या तीन से बड़ा ग्यारह नहीं हो सकता? ग्यारह भी हो सकता है। तो क्या क्या हो सकता है जरा देखिए। डी अगर दस है, डी अगर क्या है, दस है, तो घूम फिर करके ए क्या पता दस के बराबर भी हो जाए, क्या पता दस से बड़ा हो जाए और क्या पता दस से छोटा रह जाए। तो जो भी दो वेरिएबल्स ऐसे हैं पूरी चेन के अंदर जिनके बीच में कहीं भी उल्टे चिन्ह दिखाई देते हो, थोड़ा सुधार लीजिए इस बात को, बढ़िया बना लीजिए। जिनके बीच में सीधे चिन्ह नहीं दिखाई देते हो, चेन एक डायरेक्शन में ना हो, तो आप ये मान लीजिएगा उनके बीच उल्टे चिन्ह हैं और उनके बीच किसी भी तरह का कोई निष्कर्ष दुनिया में नहीं निकाला जा सकता। जो कहे वो गलत। और फिर इससे हम जब अगला सेशन आएगा तो देखेंगे आइदर में क्या होगा। लेकिन अभी इस सेशन में आप पांच मिनट और ध्यान से बात सुनिए, वरना जितना आपने सीखा उसमें कुछ रह जाएगा और वो बड़ा होगा। देखो इसके रिजल्ट्स क्या लिखे, अपोजिट सिंबल्स, ये कि दोनों तरफ की सभी वेरिएबल्स के बीच किसी भी तरह का कोई निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता। No valid conclusion can be drawn between the variables on both sides of the variables where opposite symbols exist. अब देखो एक मैं आपको एग्जांपल और देता हूं ध्यान से, इसी तीसरे और आखिरी नियम को समझाने के लिए। क्या एग्जांपल दूं? बिल्कुल छोटा सा है बट आपको पूरी तरह से समझ में आएगा, ध्यान दीजिएगा। दुनिया में इससे छोटी चेन नहीं बन सकती। क्यों? अरे दो में चेन थोड़ी बनती है, दो में तो स्टेटमेंट होता है। चेन को जोड़ोगे तो दो स्टेटमेंट तो, तो कम से कम। तो ये ए और बी और बी और सी। एक बात बताओ, इस ए और सी के बीच में, किसके बीच में? ए और सी के बीच में क्या उल्टे चिन्ह है? हाँ भाई, सीधे चिन्ह नहीं है, मतलब उल्टे चिन्ह है। क्या क्या हो सकता है? ध्यान से सुनो। अगर सी सौ हुआ, अरे तो डमी है, कुछ भी मान लो, तो बी क्या हो सकता है? उससे कम हो सकता है। कम होने में क्या है? नब्बे, अस्सी, सत्तर, कुछ भी रख लो, सात, जीरो, माइनस, कुछ भी हो सकता है। कम तो सौ से पता नहीं क्या क्या हो सकता है। ये ए क्या है? ए बी से बड़ा है। अब बड़े होने में तो ये सत्तर के बाद में पिचहत्तर, अस्सी भी हो सकता है, बड़ा सत्तर से ऊपर सौ भी हो सकता है और सत्तर से ऊपर सात सौ भी तो हो सकता है। तो क्या क्या हो सकता है? अगर सी सौ है तो क्या पता घूम फिर करके ए भी सौ तक पहुंच जाए। अगर सी सौ है तो क्या पता घूम फिर करके ए भी सौ तक पहुंच जाए, क्या पता ए कम रह जाए और क्या पता ए ज्यादा हो जाए। तो मैं ए और सी के बीच में कुछ भी कह पाने में समर्थ नहीं हूं। वो बोले बड़ा तो गलत, वो बोले छोटा तो गलत, वो बोले बराबर तो गलत, कुछ भी बोले वो गलत। हालांकि इसके आगे जब आइदर हम देखेंगे अगले सेशंस में तो देखेंगे आइदर किस तरह से आता है और इसका क्या रोल है। बट अभी हम सिर्फ ये देख रहे हैं तीन रूल्स क्या हैं, उनके कंक्लूजन कैसे निकलते हैं, और कंक्लूजन में केवल दो बातें चेक करनी है, एक का नाम है ट्रू और दूसरे का नाम है फॉल्स। इसी चीज को जरा देखो, सी जो भी है, जरा ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, सी जो भी है बी उससे कम है और बी से ए ज्यादा है। सोच के देखो, बी सी से जितना कम हुआ, अब कितना कम हुआ वो तो हमें पता नहीं, लेकिन चांस की बात है अगर बी सी से जितना कम हुआ, जितना कम हुआ, जैसे यहां पर 30 कम हुआ, अगर ए उतना ही ज्यादा हो जाए तो बराबर हो जाएंगे। सी से बी थोड़ा सा कम हुआ नाइनटी नाइन, और ये ए बहुत ज्यादा बड़ा हो गया निन्यानवे हजार करोड़, तो फिर ये बड़ा हो जाएगा। ये कम तो बहुत ज्यादा हो जाए, 100 से पहुंच गया 10, और ज्यादा जरा सा ही हो 11, तो फिर छोटा रह जाएगा। तो मुझे क्या पता बड़ा होगा छोटा होगा बराबर होगा, I don't know anything, तो कुछ भी हो सकता है। और जरा देखिए एक जरूरी चीज, बस आखिरी 2 मिनट आज की क्लास के, ए और बी, बी और सी, सी और डी, डी और ई, ई और एफ, एफ और जी, जी और एच, एच और आई। ध्यान दे मेरी बात को सुनिएगा। ये ए रहा, ए से लेकर के एफ तक सीधे चिन्ह है, लेकिन यहां बदल गया। अगर मैं इस ए और जी की बात करूंगा तो मैं कहूंगा इस ए और जी में मैं कुछ नहीं कह सकता, कुछ भी। क्यों? क्योंकि सीधा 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 उल्टा चिन्ह। अब रास्ते में उल्टा यहां मिलता है, यहां मिलता है, कहां मिलता है, कुछ नहीं मिलता, कुछ भी पता नहीं है, कुछ भी नहीं। क्यों? आप सोचो ये 100 है, ये कम होते होते 99, 98, मान लो कम होते होते 90 हो जाए, और ये बढ़कर क्या हो सकता है, 91 भी हो सकता है, ये बढ़ के फिर 100 भी हो सकता है, ये बढ़ के 110 भी हो सकता है। तो क्या पता ये 100 के बराबर हो जाए, 100 से कम रह जाए, 100 से ज्यादा हो जाए, कुछ भी पता नहीं है। तो हम कुछ नहीं कह सकते क्या हो सकता है। आज का आखिरी 1 मिनट, ए इधर रहा, बी इधर रहा, सी इधर रहा। ध्यान से सुनिए, इस ए से कोई भी चिन्ह लगा करके हजारों वेरिएबल्स जोड़ दीजिए जो दिल करे, इस सी से इधर करोड़ों वेरिएबल्स जोड़ दीजिए जो दिल करे। इन हजारों का इन करोड़ों के साथ में कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। क्यों नहीं निकलेगा? क्योंकि इन दोनों के बीच में रास्ते में कहीं ना कहीं कौन से रिजल्ट है बताइए, क्या आंसर रिजल्ट है? Opposite symbols. ये बढ़ते बढ़ते हजारों करोड़ है, बट ये कम हो गया। अरे कम की कोई लिमिट थोड़ी है और फिर ज्यादा की कोई लिमिट नहीं है, तो फिर ये ऐसा हो ही नहीं सकता। अब ये थियरी है, इस पार्ट को जब हम आगे बढ़ाएंगे नेक्स्ट सेशन में तो हम बात करेंगे किसके बारे में, हम बात करेंगे इनके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के बारे में। अगर आप देखें तो मैंने जो अभी कंक्लूड किया उसे मैं दूसरी तरह से भी बता सकता हूं, कैसे जरा देखिएगा, जिससे आप एक चीज और सीख जाएंगे जो आज के सेशन में मुझे लगता है मुझे बतानी चाहिए। एक ही मिनट तो लगना है केवल। ये चेन है, इस चेन में ए से सी के बीच में रूल नंबर 1 लग रहा है, बताइए लग रहा है कि नहीं लग रहा? जबकि इसी चेन में ए से डी के बीच में रूल नंबर 2 लग रहा है, बताइए लग रहा है लग रहा? इसी चेन में ए और ई के बीच में रूल नंबर 3 लग रहा है। तो याद रखिएगा चेन में रूल नहीं होता, चेन के पार्ट में रूल होता है। आप कौन से पार्ट को देखना चाहते हैं, आप किन के बीच में निष्कर्ष निकालना चाहते हैं। अगर निष्कर्ष ए और सी के बीच है तो rule number one, rule number one क्या बोलता है? दिशा समान साथ में बराबर हो, ए सी से बड़ा है और बराबर है। अगर ए और डी के बीच देखना चाहता है rule number two, rule number two क्या बोलता है? दिशा समान हो और कम से कम एक जगह से बराबर हट जाए, और जहां से हट जाए वहां से चेन को दो हिस्सों में तोड़ दीजिएगा। तोड़ दिया तो ए डी से बड़ा हो गया। अगर ए और ई के बीच देखना चाहते हैं तो रूल नंबर तीन, रूल नंबर तीन का मतलब है उल्टे चिन्ह कहीं भी मिले रास्ते में और इनके बीच में कोई निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता। मुझे उम्मीद है ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। मैं जो भी आपसे कह रहा हूं ये मेरे 20 साल के टीचिंग एक्सपीरियंस का निचोड़ है और मुझे लगता है शायद इन चीजों को सीखने के बाद जितने कम टाइम में आप कर सकते हैं उससे कम टाइम में नहीं हो पाएगा। मैंने खुद ने अपने उस जमाने में कई सारे एग्जाम्स में टॉप किया है और आप सोचो 20 साल में लर्निंग बड़ी होगी। अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो आप इतना सा काम कीजिए, इसे मैक्सिमम लोगों के बीच शेयर कीजिए ताकि इसका फायदा सब लोगों को मिले और कॉम्पिटिशन्स में कामयाबी आपके बहुत पास में आए। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब पक्का कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो सबसे पहले आप इसको कीजिए ताकि आपको कुछ भी मिस ना हो, सब कुछ आपके फायदे की चीजें हैं। इसी चैनल पर मैं मैथ्स की क्लासेस ले रहा हूं। अगर बात करें अभी टाइम एंड डिस्टेंस चल रहा है, लेटर ऑन सारी चीजें होंगी। रोहित सर जो SSC 2014 में टॉपर रहे हैं, वोकैब, ग्रामर, इन सबको लेकर शानदार क्लासेस चल रही हैं, आप सबका फायदा उठाइए। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच.